Hello students, this is Ritu Sharma. Welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं OBE exam जो कि मार्च में होने वाले हैं आपके, और उन्हीं एग्ज़ाम्स के लिए आपको OBE portal पर भी registration करना पड़ेगा। इसके बिना आप अपना एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे। स्पेशली वो बच्चे जो रिमोट मोड से एग्ज़ाम देने वाले हैं ना, मतलब जो बच्चे रिमोट मोड से एग्ज़ाम देंगे, इसका मतलब क्या, वो घर से ही अपना एग्ज़ाम देंगे, राइट। और अगर आप घर से दोगे तो उसके लिए आपको पोर्टल से क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना पड़ेगा और उसी पोर्टल पे आपको प्रोवाइड कराया जाएगा जहां पे आपको अपनी आंसर शीट अपलोड करनी है। तो उस पोर्टल पे ही आपको registration करना पड़ेगा, वहाँ पे आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा ताकि जिस दिन आपका एग्जाम होगा या मॉक टेस्ट होगा उस दिन आप उस पोर्टल को एक्सेस कर पाएँ। तो पहले से आपको registration क्रिएट करना पड़ेगा वहाँ पे अपना, ठीक है, ओके। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पूरा प्रोसेस क्या है, कहाँ से आपको लिंक मिलेगा। जस्ट आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि सभी तक ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please do subscribe and press the bell icon ताकि आगे भी ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके एग्जाम से रिलेटेड मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूं। तो फटाफट से देख लेते हैं कहाँ से आपको registration करना है। तो दो आईडीज़ हैं यहाँ पे, एक ये जो ऊपर वाली आईडी है S O L O B E U O D dot A C dot in, ये SOL के स्टूडेंट्स के लिए है। और जो दूसरी आईडी है ये O B E dot U O D dot A C dot in, ये रेगुलर और NCWEB दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए है। तो यहाँ से रेगुलर और NCWEB दोनों के स्टूडेंट करेंगे और SOL के लिए अलग से आईडी है जो ऊपर आपको दिखाई दे रही है। ये दोनों सेम आईडी ना मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करा दूंगी। अब एक बार देख लेते हैं कि Step by step आपको registration कैसे करना है। तो जब आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करोगे, अगर आप रेगुलर और NCWEB के स्टूडेंट हो तो प्रॉपर लिंक पे क्लिक करना, अगर आप SOL के स्टूडेंट हो तो SOL वाले लिंक पे क्लिक करना, ठीक है। जो प्रोसेस है वो दोनों का सेम है, मैं बता देती हूँ यहाँ पे क्या क्या करना है आपको। तो कुछ ऐसा सरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा यहाँ पे, ओके। लॉगिन वाला जो पेज है ना ये आपके सामने खुल के आ जाएगा आपके फ़ोन में या लैपटॉप जो भी आप यूज़ कर रहे हो। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है साइन इन। साइन इन उन स्टूडेंट्स के लिए जो ऑलरेडी registration कर चुके हैं, ठीक है। लेकिन हमें जाना है न्यू registration पे। अगर आपने अभी तक भी registration नहीं किया तो हम ये जो न्यू registration का बटन है ना इस पर क्लिक करेंगे। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है students are advise to use their own mobile and email address. यहाँ पे आप जो भी कॉन्टैक्ट नंबर यूज़ कर रहे हैं या ईमेल आईडी जो आप अभी यहाँ पे यूज़ करेंगे ना वो अपना ही यूज़ करें। और जो आपने जब registration फॉर्म registration हुए थे NCWEB और रेगुलर के, वहाँ पे आपने यूज़ किया था ना, वो ही अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी ही यूज़ करना। और SOL स्टूडेंट वाले वो ईमेल आईडी यूज़ करना जो आपने एडमिशन के टाइम पर यूज़ की थी। तो उससे क्या होगा, अगर आपकी खुद की आईडी होगी ना तो उसी पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएगी एग्जाम से रिलेटेड, तो आपको वो पता चलते रहेगी। अगर आप किसी और की आईडी यूज़ करो that means may be वो पर्सन आपको ना बता पाए, ठीक है। तो अपनी ही यूज़ करो, वो बेटर है।
तो अब ये देखो फॉर्म है यहाँ पे स्टूडेंट registration फॉर्म। मोड जो है हमारा यहाँ पे आपको मोड सिलेक्ट करना है, सेमेस्टर है या एनुअल है। अगर आप एक्स स्टूडेंट और उस टाइम पे ईयर वाइज सपोज SOL में थे आप और ईयर वाइज एग्जाम होते थे तो यहाँ पे आप ईयर चूज़ करोगे, अदरवाइज आप सेमेस्टर चूज़ करोगे, ठीक है। अगर आप न्यू स्टूडेंट हो, अभी आपका एग्जाम हुआ है, क्योंकि रेगुलर और NCWEB के तो फर्स्ट सेमेस्टर के ही एग्जाम हो रहे हैं और एस SOL के फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर दोनों के ही ये एग्जाम है, ठीक है। उसके बाद सिलेक्ट प्रोग्राम, तो यहाँ से आपको अपना प्रोग्राम सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका प्रोग्राम है। जो SOL के स्टूडेंट, जब आप SOL वाले लिंक पर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे देखो इतने सारे ऑप्शन आ रहे हैं, आपको इतने सारे ऑप्शन देखने को नहीं मिलेंगे। वहाँ पे जो भी कोर्सेज अवेलेबल होते हैं ना SOL में, उतने ही पाँच छः सात ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। ये मैंने NCWEB और रेगुलर वाला लिंक ओपन किया हुआ तो इतने सारे ऑप्शन यहाँ पे ये दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप जो भी आपका कोर्स है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। देन आपका नाम, जो भी अगर आप NCWEB अगर आप NCWEB और रेगुलर के स्टूडेंट हो तो आपने अपना admit card I hope download कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक भी अपने admit card डाउनलोड नहीं करा है तो जाके कर लो, मैंने वीडियो भी बनाई है उसके लिए, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। आप अपना admit card डाउनलोड करोगे ना, उस पर आपका जो नाम लिखा हुआ है एज it is वो ही यहाँ पे आपको लिखना है। अब यहाँ पे लिखना है आपको examination Roll number. अब examination Roll number आपके admit card पे ही होगा अगर आप एस ओ सॉरी रेगुलर और NCWEB के स्टूडेंट हो। लेकिन अगर आप एन SOL के स्टूडेंट हो उस केस में आपको आपको examination Roll number कैसे पता चला चलेगा, तो कुछ बच्चों को I hope पता होगा, जिनको नहीं पता, अगर आप अपने SOL के डैशबोर्ड पे लॉगिन करोगे वहाँ पे, तो वहाँ पे आ रहा होगा डाउनलोड हॉल टिकट करके। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाई थी जब लास्ट टाइम एग्जाम हुए थे कि SOL के स्टूडेंट्स को कैसे अपना admit card डाउनलोड करना होता है, तो वो वीडियो मैं इस वीडियो के एंड में आपको प्रोवाइड करा दूंगी। वहाँ से SOL के स्टूडेंट देख सकते हैं जिनको नहीं पता, जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट है जिनको नहीं पता कि अपना एग्जैक्टली डैशबोर्ड कैसे यूज़ करना होता है और अपना रोल नंबर कैसे पता लगाना होता है या admit card कैसे डाउनलोड करना होता है, ठीक है। तो वहाँ से आप अपना admit card डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ये जो कोड दिया हुआ है ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे डाल दोगे। ये सेम कोड आपको यहाँ पर डालना और सबमिट बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। क्या क्या डालना है यहाँ पे, मोड हो गया, सेलेक्ट प्रोग्राम जो भी है आपका, आपको नेम डालना है, अपना examination Roll number डालना है एंड ये कोड आपको डालना है, देन सबमिट पे क्लिक करना है। आप सबमिट पे क्लिक करके देखते हैं क्या होता है। सबमिट पर क्लिक करते ही कुछ ऐसा पेज आपके सामने खुल के आएगा जिस पर लिखा रहेगा mail send successfully to your registered email ID, और यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी भी दिखा देगा किस ईमेल आईडी पे आपका जो ओटीपी है वो भेजा गया है, ठीक है। एक ओटीपी मिलेगा हमें यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे डालना है enter OTP one time password, तो ओटीपी यहाँ पे आपको डालना है। कहाँ पे, इधर ये जो बॉक्स है ना यहाँ पे आपको डाल के सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फिर अगेन एक न्यू पेज खुल के आएगा जहाँ पे आपका ऑलरेडी जो यूज़र नेम है ना वो लिखा रहेगा। ये यूज़र नेम आपको ध्यान रखना है, ये यूज़र नेम आपका लिखा रहेगा। यूज़र नेम के बाद यहाँ पे जो आपका रोल नंबर है वही आपका यूज़र नेम है। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है पासवर्ड, तो जो भी आप पासवर्ड रखना चाहते हैं अपने पोर्टल लॉगिन करने का वही इजी सा पासवर्ड आप यहाँ पे डालेंगे और उस पासवर्ड को आपको ध्यान भी रखना है क्योंकि उसी के थ्रू आप अपना लॉगिन कर पाएंगे। Then यहाँ पे आपको करना है कंफर्म पासवर्ड, तो कंफर्म पासवर्ड कर देंगे, जो पासवर्ड आपने यहाँ पे डाला है वही आप यहाँ पे डालेंगे। Then submit पे हम क्लिक कर देंगे और हमारा जो registration है वो कंप्लीट हो जाएगा। Then आप अगेन जो फर्स्ट वाला पेज था ना लॉगिन वाला स्टार्टिंग में, उसी पेज पे आप आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपको करना है अपना लॉगिन, तो यहाँ पे आप अपना examination Roll number डालेंगे और जो भी पासवर्ड आपने क्लिक क्रिएट किया है वो यहाँ पे आप डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे ये जो कोड है सेम कोड आप यहाँ पे डाल देंगे इधर, एंड then आप क्लिक करेंगे लॉगिन पे और आप अपने पोर्टल पे पहुँच जाएंगे, आपका लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद जो सरफेस है कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आपका ऊपर आपका जो रोल नंबर है वो दिया रहेगा, यूज़र नेम या examination Roll number जो भी आप बोलें। यहाँ पे लिखा हुआ है check your check your papers in program section, if any paper is missing in the list please contact your department और कॉलेज। तो अगर यहाँ पे कुछ आपको लग रहा है कि आपकी इन्फॉर्मेशन कुछ गलत है या यूनिक पेपर कोड कुछ गलत है तो आप सेम अपने डिपार्टमेंट या कॉलेज को बता सकते हैं कि ये मिस्टेक हुई है और वो उसको फिर करेक्ट करेंगे, ठीक है। ये आपको प्रोसेस बताएंगे। अब दो चीज़ें हैं यहाँ पे, open book examination, तो जिस भी दिन आपका एग्जाम होगा जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो वो आ जाएगा यहाँ पे कि ये वाला आपका एग्जाम है आज के दिन में कितने बजे से है, ठीक है। लेकिन अभी तो नहीं आ रहा होगा, अभी यहाँ पे लिखा जाएगा there is no scheduled exam on this date. लेकिन जब आप नीचे वाले पे क्लिक करोगे, यहाँ पे ये जो आपके प्रोग्राम का नाम लिखा है, जो भी आपने registration में फिल किया था, जो आपके admit card में लिखा होगा, यहाँ पे आपका क्लिक here पे क्लिक करते ही आपको बता देगा कि किस किस एग्जाम के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। तो कौन कौन से एग्जाम है, अगेन आपका नेम एंड रोल नंबर दिखा देगा यहाँ पे। Then आपके जो जो भी एग्जाम है ना, चार एग्जाम है, पांच एग्जाम है, जो भी सब्जेक्ट है आपका, जो भी कोड है, तो प्लीज़ इनको ज़रूर मैच कर लेना कि आपके ये सब्जेक्ट और कोड ठीक से दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा जो आपके होने चाहिए थे। अगर ये सेम नहीं दिखा रहा है that means कुछ गलती और आपको अपने डिपार्टमेंट या कॉलेज को कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये रेगुलर और NCWEB का था। सेम प्रोसीजर जो है वो SOL के स्टूडेंट का भी है। एक बार मैं SOL के लिंक पर क्लिक करके भी दिखा देती हूँ कि वहाँ पे कैसा सरफेस होने वाला है। अभी मैंने यहाँ पे ये देखो SOL वाले लॉगिन पे क्लिक किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेम वही साइन इन करने का प्रोसेस है और अगर आपने registration नहीं किया है तो सबसे पहले आपको registration करना पड़ेगा। और एक और चीज़ है यहाँ पे दोनों के लिए ही, चाहे आप रेगुलर के हो, NCWEB के हो या SOL के स्टूडेंट हो, अगर आप सपोज आपने registration तो कर लिया था लेकिन आप अपना पासवर्ड भूल गए तो यहाँ रीसेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपना पासवर्ड भी क्रिएट कर सकते हो। ओके, then again आपके पास एक आपकी ईमेल आईडी डालने को बोलेगा, ईमेल आईडी डालने के बाद एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको वहाँ पर डालना होगा, then नया पासवर्ड क्रिएट करना होगा। तो ये सारी चीज़ें भी समझ लो अभी।
क्योंकि एग्जाम से पहले या कभी आप लॉगिन करके देख रहे हो आप अपना पासवर्ड भूल गए, तो उसके लिए भी मैंने प्रोसेस यहाँ पे बता दिया है। ओके, तो यहाँ पे देखो न्यू registration पे जब SOL के स्टूडेंट क्लिक करेंगे तो अगेन ये आपसे पहले भी मोड सेलेक्ट करने को बोल रहा था, तो हमने चूज़ कर लिया। यहाँ पे जो भी आपका मोड है सिलेक्ट प्रोग्राम चूज़ करोगे तो यहाँ पे देखो ये कम सब्जेक्ट्स दिखा रहे हैं, जो भी सब्जेक्ट्स आपके अवेलेबल है वो आपको यहाँ से चूज़ करना है। Then name डालना है, examination Roll number डालना है, और ये मैंने आपको बता ही दिया कहाँ से मिलेगा आपको examination Roll number. वीडियो भी मैं अटैच कर दूंगी इस वीडियो के एंड में। तो सेम प्रोसीजर है आगे का भी, आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे, देन आपका ओटीपी आएगा आपकी ईमेल आईडी पे, देन आप पासवर्ड कंफर्म करेंगे, देन लॉगिन करके देखेंगे और वो आपके सब्जेक्ट्स वहाँ पे दिखा देगा। ओके, तो ये ही है पोर्टल। जिस दिन जो भी आपका मॉक टेस्ट होगा या फिर जो आपके एग्ज़ाम होंगे वो सारे आपको इसी पोर्टल पर जाके देने हैं रिमोट मोड वाले स्टूडेंट्स को, और यहीं पे आपको अपने आंसर्स भी सबमिट करने हैं। ओके, तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आई होप आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। आगे भी ऐसी इन्फॉर्मेशन मैं आपको लगातार प्रोवाइड कराती रहूँगी। और अगर इसमें भी किसी को कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.